वेल्कम तु खडखंपालिया वाटरफोल जामनगर से एप्रोक्स 40 किलोमेटर दूर है ये वाटरफोल वाटरफोल तक जाने वाला रास्ता भी बहुत खूप सूरत है पूरा हर्याली वाला ग्रीनरी है चार ओर ये खडखंपालिया का डेम इस रास्ते से हमें आगे जाना है सामने जो कार दिख रही है वहाँ वैकल पार्क करके अब हम थोड़ा पैदल चलते हैं ये जो ज़नता दिख रही है वहाँ जाना है हमें थोड़ा यहां से नीचे उतर के चलना होगा हमें तो चलो चलते हैं यहां से उतरने के बाद ऐसे पत्थर और पानी से चलना होता है यह वाली जगह से हम नीचे आये थे और अब यह क्रॉस करके जाएंगे सामने वाटरफुल के पास नस्दिक पॉंच ते ही कच्रा दिखा बिलकुल वाटरफुल के पास चंता जहां भी जाती है गंद मचा के ही आती है यह पूरा नजारा वाटरफुल का लोग नहा रहे हैं मस तस्वीरे खिचवा रहे हैं और यह है खूब सूरत सा वाटरफुल और स्पेशली बारिस के टाइम पे ही एक्टिव रहता है यह डेम के पानी से यह वाटरफुल बनता है तो अगर आप आते हो तो मैक्शूर की बारिस के टाइम पे ही आना थोड़ा हम भी एंजोई करते हैं फोटो वीडियो लेते हैं फिर चलते हैं वापिस यह जो पूरी रोड है यहां से हम आये थे अब चलते हैं वापिस यह जो डेम का पानी है यह ओवरफुल होता है तब जाके आगे यह पानी वाटरफुल में कनवर्ट होता है अगर आप जामनगर के आसपास रहते हैं तो बारिज के टाइम पे यहां बिलकुल आया जा सकता है बहुत ही सुन्दर जगए है झाल आपके आसे बहुत है बहुत है